Welcome back to Paper Hacker. तो अब हम बात करेंगे आपका अगला क्वेश्चन है, ठीक है, जो कि पूछ रहा है संघ सीलेन्ट्रेटा, ठीक है। तो सीलेन्ट्रेटा संघ को हम निडेरिया संघ भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? निडेरिया। ये आपका निडेरिया भी कहलाता है, ठीक है। इस संघ की अगर हम बात करें तो इसमें सामान्यतः आपको क्या क्या देखने को मिल जाएगा, जैसे आपका हाइड्रा हो गया, ठीक है, क्या हो गया आपका हाइड्रा हो गया, ठीक है। तो हाइड्रा भी किस में आता है? सीलेन्ट्रेट संघ में आता है, ठीक है। और आपका समुद्री एनीमोन हो गया, समुद्री एनीमोन, ठीक है, समुद्री एनीमोन हो गया आपका, ठीक है। तो ये क्या है हमारे संघ सीलेन्ट्रेटा संघ के सदस्य हैं, ठीक है। और जैसे जेली फिश की बात करें, ठीक है, क्या हो गया आपका जेली फिश, ये सभी क्या है आपके सीलेन्ट्रेटा संघ के जंतु हैं, ठीक है। क्या है? सीलेन्ट्रेटा संघ के जंतु हैं, ठीक है। तो इनके लक्षणों की बात कर रहा है, ठीक है। इनके कुछ प्रमुख लक्षण हैं, उनका क्या करना है आपको वर्णन करना है, ठीक है। कह रहा है give main characters of phylum coelenterata, ठीक है। तो ये बात कर रहे हैं हम लोग बीएससी आपका, बीएससी आपका थर्ड ईयर है, ठीक है, थर्ड ईयर है आपका, और सेमेस्टर आपका है फिफ्थ, ठीक है। और पेपर आपका कौन सा हो जाएगा? वन हो जाएगा, ठीक है। हम लोग कर रहे हैं जूलॉजी, जूलॉजी, ठीक है। तो अब तक हमने छः सात क्वेश्चन कर लिए हैं, इसके बाद हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है, जो कि क्वेश्चन नंबर आठ है, संघ सीलेन्ट्रेटा के मुख्य लक्षणों का वर्णन कीजिए, ठीक है। तो इसमें दस से बारह जो है जो भी है वो हम लोग देख ले रहे हैं एक एक करके, और उनको आप अच्छे से लिख देना है, ठीक है। तो आंसर में लिखना है main characteristics of phylum coelenterata, ठीक है। तो पहले की अगर हम बात करें, इनका पहला लक्षण क्या है, ये सभी जंतु जलवासी होते हैं, ठीक है। ये जितने भी होते हैं ये कैसे होते हैं? जलवासी, ठीक है। कहाँ रहते हैं? ये हमेशा जल में ही रहते हैं। कुछ अलवणीय जल से, परंतु अधिकांश समुद्र समुद्रवासी होते हैं, ठीक है। अलवणीय जल जल से, ठीक है। अलवणीय मतलब कि जैसे आपका साफ स्वच्छ जल हो गया, ठीक है, स्वच्छ जल हो गया, ठीक है, जैसे झरने हो गए, चट तालाब हो गए, ठीक है, उनमें मिल जाएगा। बाकी सब कहाँ मिलेंगे आपको? समुद्रवासी, ठीक है। तो समुद्र वाला समुद्र वाला जो जल होता है वो कैसा होता है? लवणीय, ठीक है, लवणीय, इसलिए कहा गया ये सभी कैसे होते हैं? लवणीय होते हैं, लेकिन कुछ जो होते हैं वो आपके स्वच्छ जल में भी देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो पहली बात ये लिखना है। दूसरा लिखना है कि यह एकल, एकल मतलब सैलिटरी, यानी कि इक्का दुक्का घूमते मिल जाएंगे आपको, या निवही कॉलोनियल, ठीक है, स्थानबद्ध स्वतंत्र प्लावी होते हैं, ठीक है। कैसे होते हैं? स्थानबद्ध, यानी कि अपना स्थान बदलते रहते हैं, कभी यहाँ तो कभी यहाँ, ठीक है, ग्रुप में भी मिल सकते हैं। स्वतंत्र प्लावी मतलब ये तैरते रहते हैं, ठीक है, क्या करते रहते हैं? स्वतंत्र प्लावी, उस पर क्या करते रहते हैं? जल की सतह पर तैरते रहते हैं। तीसरा लिखना है कि सभी जीव अरीय सममिति यानी कि रेडियल सिमेट्रिकल तथा द्वि स्तरीय द्विस्तरीय डिप्लोब्लास्टिक होते हैं, ठीक है। तो इनमें सिमेट्री जो होती है वो कैसी होती है, अरीय समति होती है। अरीय समति इससे पहले हमने बात की थी, उसमें हमने बताया था कि अगर मान लो कोई ये बॉडी है, ठीक है, इसको अगर हम चार बराबर भागों में बांटें तो चारों कोने इसके चार बराबर भागों में बट जाएं, ठीक है, तो उसको हम कहते हैं अरीय समति, ठीक है। और एक होता है आपका सममित, तो वो क्या होता है, मान लो अगर ये कोई बॉडी है, ठीक है, इसको अगर हम यहाँ से बांट दें तब भी ये दो बराबर भागों में बट जाएगा, यहाँ से अगर हम बांट दें तब भी ये दो बराबर भागों में बट जाएगा, ठीक है। लेकिन इसको अगर आप इसके ऊपर रखोगे, ठीक है, जैसे हम अपना हाथ रखते हैं, अगर ये बिल्कुल पूरी तरह से रखा जा रहा है और इसमें भी कटी हुई बॉडी एक दूसरे के ऊपर पूरी तरह से फिट हो रही है, तो उसे हम कहते हैं क्या, सिमेट्रिकल, ठीक है, वो समिति होती है। लेकिन इसमें कैसी होती है, रेडियल सिमेट्रिकल होती है, ठीक है। बाह्य स्तर क्या कहलाता है एक्टोडर्म, अंतः स्तर क्या कहलाता है एंडोडर्म, ठीक है। तो इसमें दो स्तर होते हैं, एक बाह्य एक अंतः, दोनों स्तरों के बीच में मीजोग्लिया होता है, ठीक है। तो दो स्तर होते हैं, उन दोनों के बीच में क्या होता है, मीजोग्लिया। मान लो ये क्या है, ये सबसे बाहरी वाला स्तर है, ठीक है, उसके बाद एक अंदर ये एक स्तर हो गया, ठीक है। तो बाहर वाला स्तर ये हो गया आपका एक, एक आपका ये अंदर वाला हो गया, बाकी जो बीच में भरा हो गया इसको हम क्या कहते हैं, मीजोग्लिया कहते हैं, ठीक है। अगला फोर्थ लिखना है कि देह भित्ति के अंदर मध्य गुहा, जिसे हम गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी कहते हैं, ठीक है। तो देह भित्ति के अंदर इन, क्या देखने को मिलती है, एक गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी देखने को मिलती है, ठीक है, जो गुहा टाइप बनी होती है, जो अंतरा जो आंत्रयोजनियों, ठीक है, आंत्रयोजनियों, ठीक है, जैसे मेसेंट्रीज तथा पेटों जैसे पेटा द्वारा विभक्त रहती है, तो, तो ये दो भागों में बटी रहती है, ठीक है, आंत्रयोजनियों और पटों, ठीक है, दो दो चीज़ों में ये पट, बटी रहती है, पटों या पेटा। फिफ्थ लिखना है कि गैस्ट्रोवैस्कुलर गुहा जो ऊपर थी, ठीक है, शरीर के अंदर गैस्ट्रोवैस्कुलर जो गुहा होती है वो शीर्ष छिद्र द्वारा बाहर की ओर खुलती है, जिसे मुख गुहा कहते हैं, ठीक है। तो यही जो आपके गैस्ट्रोवैस्कुलर गुहा होती है वो शीर्ष छिद्र यानी कि एक छोटे से पोर द्वारा बाहर की ओर खुलती है, जिसे हम क्या कहते हैं, उसी को हम मुख कहते हैं, ठीक है, इसी से ये फीडिंग करता है। सिक्स लिखना है कि मुख शरीर के अग्रभाग भाग पर स्थित होता है, ठीक है, शरीर के अग्रभाग नहीं, यहाँ पर क्या होगा, भाग, ठीक है, अग्रभाग पर स्थित होता है। मुख के चारों ओर प्रायः छोटे छोटे पतले दुबले स्पर्शक यानी कि जिन्हें हम टेंटिकल्स कहते हैं लगे होते हैं, ठीक है, कुछ इस तरह के, ठीक है, ये क्या लगे होते हैं, पतले पतले टेंटिकल्स लगे होते हैं जिन्हें स्पर्शक कहते हैं, यानी कि किसी दूसरे कोई दूसरी वस्तु अगर आती है तो उसको टच करते ही उन्हें पता लग जाता है कि हाँ कोई है इधर, ठीक है। तो वो किसका काम करते हैं, स्पर्शक का काम करते हैं, जिसे टेंटिकल्स कहते हैं। सेवन पॉइंट में लिखना है कि श्वसन तंत्र, ठीक है, इनके अंदर जो श्वसन तंत्र होता है, ठीक है, रेस्पिरेटरी ऑर्गन होता है, और उत्सर्जित तंत्र तथा परिवहन तंत्र, ऐसा इनमें कुछ नहीं पाया जाता, ठीक है, ना श्वसन तंत्र होता है, ना एक्सरे, ना उत्सर्जित तंत्र होता है, और ना ही परिवहन तंत्र होता है, ठीक है। तो ये सभी कैसे होते हैं, एब्सेंट होते हैं इनमें, ठीक है। नेक्स्ट आप लिखेंगे कि पाचन क्रिया अंतःकोशिकीय यानी कि इंट्रासेलुलर होती है, सेल के अंदर होती है, तथा बाह्यकोशिकीय एक्स्ट्रा सेलुलर।
तो पाचन क्रिया इनमें दोनों प्रकार की मिल जाती है, सेल के अंदर भी और सेल के बाहर भी, ठीक है, इंट्रासेलुलर और एक्स्ट्रा सेलुलर, ठीक है, दोनों तरह की पाचन क्रिया इनमें देखी जाती है। सीलेन्ट्रेटा की बात कर रहे हैं, ठीक है। नाइन्थ लिखना है कि ये जंतु एक से अधिक रूपों में पाए जाते हैं, ठीक है, तो इनके रूप भी कैसे होते हैं, अलग अलग होते हैं, ठीक है, एक या उससे अधिक रूपों में आपको देखने को मिल जाएंगे। ये प्राय चिपके हुए पॉलिस पॉलिप, ठीक है, चिपके हुए पॉलिप तथा स्वतंत्र प्लावी मेड्यूसा के रूप में मिलते हैं। या तो ये चिपके रहेंगे किसी सतह से, ठीक है, इस तरह से, ठीक है, चिपके रहेंगे, या कहाँ मिलेंगे ये स्वतंत्र मेड्यूसा, ठीक है, यानी स्वतंत्र प्लावी, यानी कि अपने आप तैरते रहेंगे, ठीक है, जैसे हाइड्रा हो गया, ये अपने आप फ्लो करता रहता है, ठीक है, फ्लोट करता रहता है। पॉलिप ब्रंत कैसे होते हैं, वृंतहीन, ठीक है, इनमें किसी प्रकार के कोई वृंत नहीं होते हैं, बेलनाकार तथा लंबे, जबकि मेड्यूसा तस्तरी के आकार के या घंटीनुमा होते हैं। तो पॉलिप कैसे होते हैं, पॉलिप भी होते हैं आपके वृंता मतलब वृत्तहीन होते हैं, और कैसे होते हैं, बेलन के आकार के, ठीक है। तो पॉलिप आपके कैसे ऐसे बेलन के आकार के देखने को मिल जाएंगे। और मेड्यूसा की बात करें तो ये कैसे होते हैं, तस्तरी समान, ठीक है, जैसे कि आपने देखी होगी छाता ऐसे, ठीक है, जैसे ऐसे बना दो ऐसे, ठीक है, तो इस तरह से ये आपको देखने को मिल जाएंगे। तो ये कैसे होते हैं, तस्तरी समान, और ये कैसे होते हैं आपके मेड्यूसा, ठीक है, हाँ, ये वाले आपके कैसे होते हैं, पॉलिप, ठीक है, तो ये पॉलिप होते हैं आपके पॉलिप। ये कैसे होते हैं आपके तस्तरी, तस्तरी नुमा, ठीक है, या तस्तरी के आकार के। ये लिखना है आपको नाइन्थ में। टेन में लिखेंगे कि इनमें लैंगिक जनन युग्मकों द्वारा होता है, किसके द्वारा होता है, युग्मकों, ठीक है, गैमीट के द्वारा होता है, तथा अलैंगिक जनन मुकुलन या विखंडन विखंडन द्वारा होता है। तो लैंगिक जनन के लिए क्या चाहिए होगा भाई, युग्मन युग्मक बनाने होंगे पहले, उसके बाद में क्या होगा, उनका निषेचन होगा, एंड then क्या होगा, बेबी होगा, ठीक है। और अलैंगिक जनन की बात करें तो ये मुकुलन, ठीक है, जैसे मान लो ये आपका हाइड्रा है, ठीक है, तो इसमें जो मुकुल बनता है, ठीक है, जो छोटा सा बड बनता है, इसी को हम मुकुल कहते हैं, ठीक है, बड। इसी को अगर काट के आप लगा दोगे तो वो बड क्या करेगा, दोबारा से एक नया हाइड्रा बना लेगा, ठीक है। तो इसी को हम कहते हैं क्या, मुकुलन द्वारा इनमें होता है। विखंडन मतलब कि कोई जैसे एक हाइड्रा है, ठीक है, उसको अगर आपने तोड़ दिया तीन भागों में तो ये नए तीन हाइड्रा बना लेगा, उसे हम कहते हैं विखंडन, ठीक है। अगला है लार्वा प्लेन्यूला कहलाता है, इनका जो लार्वा होता है उसे हम क्या कहते हैं, प्लेन्यूला कहते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपको चार से पाँच दस से बारह जो है पॉइंट आपको लिख देना है, ठीक है, सीलेन्ट्रेटा में, ठीक है, किसमें, सीलेन्ट्रेटा में, ठीक है। तो ये था आपका सीलेन्ट्रेटा संघ का, उसके कुछ प्रमुख लक्षण थे हमने देखे थे, ठीक है। तो बस इसमें इतना ही लिख देना, आपको जो है फुल मार्क्स मिल जाएंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है, और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दें, ठीक है। Thank you.